bjp 2019 में सत्ता का ताज पहनना चाहती है, लेकिन मुस्लिमों की टोपी उन्हें अभी भी गवारा नहीं है। भले ही टोपी का रंग भगवा हो या सफेद, इससे फर्क नहीं पड़ता। पहले एक बार मोदी ने मुस्लिमों की टोपी पहनने से इनकार किया था और इस बार योगी आदित्यनाथ ने टोपी पहनने से साफ मना कर दिया। यूपी के sant kabirnagar में प्रधानमंत्री narendra modi के मगहर पहुंचने से पहले संत कबीर की मजार पर व्यवस्थाएं देखने के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ पहुंचे। इस दौरान उन्हें टोपी पहनने के लिए दी गई, लेकिन उन्होंने टोपी पहनने से इनकार कर दिया। जैसे ही उन्होंने मजार के अंदर प्रवेश किया, मजार के संरक्षक ने उन्हें तत्काल एक टोपी उठा कर दी। जैसे ही संरक्षक योगी के सिर पर टोपी रखने लगे, योगी ने झट से हाथ लगाकर टोपी पहनने से इनकार कर दिया। संरक्षक को पहले लगा कि शायद वो उनके हाथ से टोपी नहीं लेना चाहते, तो उन्होंने योगी के हाथ में टोपी दी ताकि वो पहन लें, लेकिन योगी ने टोपी नहीं ली। दो बार योगी को हाथ में टोपी थमाने का प्रयास किया, लेकिन योगी ने उन्हें दोनों बार इनकार करके हाथ जोड़ लिए। संरक्षक समझ गए कि योगी टोपी नहीं पहनना चाहते, तो उन्होंने टोपी हटा दी। हालांकि योगी के लिए स्पेशल भगवा रंग की नई टोपी लाई गई थी, जिसे उन्होंने पहनने से इनकार कर दिया। यानी यूपी सरकार मुस्लिमों के बीच जाना चाहती है, उनकी रहनुमा बनना चाहती है, उनके वोट हासिल करना चाहती है, लेकिन टोपी के नाम से नफरत उनको अभी भी है।